नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। बढ़ती महंगाई का डंक अब लोगों को और परेशान करने लगा है। पेट्रोल, डीजल, सब्जियों के बाद अब यात्रा करना भी लोगों के लिए महंगा हो गया है। रोडवेज बसों के किराए में तत्काल प्रभाव से बढ़ोतरी की गई है। देखिए रिपोर्ट।
जनता पर महंगाई का एक और डोज, बस यात्रियों को बड़ा झटका, रोडवेज में सफर हुआ महंगा, रोडवेज बस किराए में बढ़ोतरी, किराए की नई दरें लागू हुई। बस में यात्रा करने वालों को महंगाई का जोरदार झटका लगा है। यूपी रोडवेज बसों में अब किराए में बढ़ोतरी हो गई है। रोडवेज मैनेजमेंट ने तत्काल प्रभाव से यात्री किराए में बढ़ोतरी को हरी झंडी दे दी है। उत्तर प्रदेश रोडवेज मैनेजमेंट ने बताया कि टोल टैक्स में बढ़ोतरी की वजह से यात्री किराए में भी बढ़ोतरी की गई है। ये बढ़ोतरी बीस रुपए तक की की गई है। मैनेजमेंट ने बस कंडक्टर्स को बढ़े हुए किराए की लिस्ट भी थमा दी है। सभी बढ़ी हुई कीमतों को तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। इसके बाद से अब कानपुर से लखनऊ का किराया एक रुपए बढ़ा दिया गया है। वहीं अब कानपुर से दिल्ली जाना अब बीस रुपए तक महंगा हो गया है। रोडवेज किराए में इजाफा, लखनऊ से प्रयागराज पुराना किराया दो सौ अठहत्तर रुपए, वर्तमान किराया दो सौ पिचासी। गोरखपुर से प्रयागराज पुराना किराया तीन सौ बाईस रुपए, वहीं अब वर्तमान किराया तीन सौ इकतीस रुपए। प्रयागराज से आजमगढ़ पुराना किराया एक सौ सत्तानवे रुपए, वर्तमान किराया दो सौ पांच रुपए। अयोध्या से प्रयागराज पुराना किराया दो सौ उन्नीस रुपए, वर्तमान किराया दो सौ पच्चीस रुपए। लखनऊ से कानपुर पुराना किराया एक सौ पंद्रह रुपए, वर्तमान किराया एक सौ सोलह रुपए। कानपुर से दिल्ली साधारण बस का किराया पुराना किराया पाँच सौ पंद्रह रुपए, वर्तमान किराया पाँच सौ पैंतीस रुपए। कानपुर से Delhi A C three by three पहले का किराया छह सौ बहत्तर रुपए, वर्तमान किराया छह सौ बयानवे रुपए। आगरा से कानपुर पुराना किराया तीन सौ तिरसठ रुपए, वर्तमान किराया तीन सौ अठहत्तर रुपए।
फिलहाल बढ़ाना तो नहीं चाहिए अभी इस हालात में जैसे जो चल रहा है।
महंगाई तो इतनी बढ़ रही है, उसमें सबके लिए बढ़ रही है, बस जो मिडिल क्लास वाला है उसके लिए ज्यादा दिक्कत होगी।
तो महंगा इसलिए हो गया है, किराया इन लोगों ने इसलिए महंगा कर दिया कि डीजल पेट्रोल भी महंगा हो गया, तो डीजल पेट्रोल को देखते हुए इन लोगों ने किराया बढ़ाया।
डीजल पेट्रोल ये सारी चीजें जब महंगी हो गई हैं तो कोई भी विभाग होगा, कोई चाहे ट्रांसपोर्ट होगा चाहे पब्लिक जो का वो होगी, तो उसको तो किराया बढ़ाना ही लाजिम है। अगर वो बढ़ाएगा नहीं तो वो उसको कवर नहीं कर पाएगा।
उसका सीधा सा हिसाब है, जब डीजल के दाम बढ़ गए तो इनको किराया बढ़ाना ही पड़ेगा, नहीं बढ़ाएंगे तो ये परिवहन समझ लीजिए टोटल घाटे में चला जाएगा।
सर, इसकी जेब का असर सभी पे आएगा, क्योंकि ये दाम यहाँ बढ़े हैं तो ये पूरा आखिरी तक सभी पे इसका इफेक्ट पड़ेगा। और दामों में वृद्धि हो ठीक है, लेकिन एक रेशियो में हो।
कि मैक्सिमम दस रुपए है, वेरी करता है टोल के हिसाब से। कहीं पे जैसे लखनऊ सीतापुर जाएगा तो, तो दो ही रुपए का पड़ेगा। जहाँ ज्यादा टोल बढ़ेंगे उतने ज्यादा किराया बढ़ेगा।
रोडवेज बस की कीमतों में बढ़ोतरी का कारण पेट्रोल, डीजल और टोल टैक्स की कीमतों में उछाल माना जा रहा है। बीते चौबीस दिनों में ही पेट्रोल की कीमतों में दस रुपए तक की बढ़ोतरी दर्ज की गई। पेट्रोल के दामों ने महंगाई को और बढ़ा दिया। पहले सब्जियों और अब रोडवेज यात्रा के महंगे होने पर जनता का हाल बेहाल हो चुका है। इस मौके पर लखनऊ के चारबाग बस स्टेशन पर हमारे संवाददाता ने यात्रियों से बढ़े हुए किराए को लेकर उनकी राय जानी।
उत्तर प्रदेश में अब सरकारी बसों से सफर करना हुआ महंगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश रोडवेज की तरफ से जो किराए के दर हैं उसमें एक रुपए से सात रुपए बढ़ोतरी की गई है। वहीं अगर बात की जाए तो लखनऊ से दिल्ली के किरायों में बीस रुपए की बढ़ोतरी हो रही है। वहीं अगर बात की जाए तो महंगाई बढ़ने की वजह बताई ये जा रही है कि पेट्रोल, डीजल और साथ ही साथ जो टोल टैक्स के पैसे पड़ते हैं उसमें कहीं ना कहीं इजाफा हुआ है। और वहीं आपको बता दें कि आज से जो बसों की दरें बढ़ाई गई हैं वो आज से लागू की गई हैं। कैमरामैन दीपक के साथ विभांशु, prime tv lucknow.
तो खाने पीने की चीजों के साथ साथ अब सफर भी महंगा हो गया है, जहां petrol, diesel, L P G, gas cylinder तमाम चीजों के दाम बढ़ रहे हैं, तो अब इसका असर किराए पर भी पड़ा है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।